जाती है, तब उनका रोग पूर्णतः पूरी तरह ठीक होता है और उन्हें आराम मिलता है। तीन तरह के रोगियों में सबसे ज़्यादा नाभि डिस्टर्ब मिलती है, अर्थात ऐसे लोगों में नाभि डिस्टर्ब होती ही है। नंबर एक, स्पाइनल कॉर्ड के रोगियों में अगर चेक किया जाए तो बहुत से रोगियों में नाभि हटी हुई मिलती है। दूसरा, इंडाइजेशन, कोलाइटिस, आईबीएस जैसे पेशेंटों में अगर नाभि देखी जाए तो मैक्सिमम लोगों में नाभि डिस्टर्ब मिलती है। और तीसरा, सेक्सुअल डिसऑर्डर के पेशेंटों में अगर नाभि को चेक किया जाए तो उनकी नाभि डिस्टर्ब मिलती है। तो इसलिए इन तीन प्रकार के रोगियों को तो विशेष रूप से अगर वो अपने रोग को ठीक नहीं कर पा रहे हैं तो अपनी नाभि जरूर डिस्टर्ब मिलती है। तो इसलिए इन तीन प्रकार के रोगियों को तो विशेष रूप से अगर वो अपने रोग को ठीक नहीं कर पा रहे हैं तो अपनी नाभि जरूर चेक करवाएं और नाभि चेक कराने के बाद अगर डिस्टर्ब है उसे सेट करें। इस वीडियो के माध्यम से जो भी आपको टेक्निक बताई जाए उनको फॉलो करें। फिर आप देखिए कि जिन रोगों में आपको लंबे समय से लाभ नहीं मिल रहा था उन रोगों में भी आपको बहुत जल्दी लाभ महसूस होगा। अब सबसे पहला प्रश्न उठता है कि रोगी की नाभि हम कैसे चेक करें कि वो हटी हुई है या नहीं। तो इसके चार महत्वपूर्ण तरीके हैं, सिर्फ और सिर्फ यही चार तरीके हैं नाभि को चेक करने के, और इन चार तरीकों से आप पता लगा सकते हैं कि नाभि अपनी जगह स्थिर है या नहीं। सबसे पहला तरीका है कि आप उस रोगी के दोनों हाथों की हथेलियों को मिलाइए और जो स्मॉल फिंगर है इसकी तीनों लाइनें देखिए आपस में मिलनी चाहिए, उसके बाद हथेली पर जो लाइन है वो मिलनी चाहिए और उसके बाद कलाई पर आकर कलाई को आपस में लाइनें मिलनी चाहिए। जब ये आपकी पांच लाइनें मिल जाती हैं तो आप मान लीजिए कि नाभि अपनी जगह स्थिर है, कलाई को आपस में लाइनें मिलनी चाहिए। जब ये आपकी सबसे पहला तरीका है कि आप उस रोगी के दोनों हाथों की हथेलियों को मिलाइए और जो स्मॉल फिंगर है इसकी तीनों लाइनें देखिए आपस में मिलनी चाहिए, उसके बाद हथेली पर जो लाइन है वो मिलनी चाहिए और उसके बाद कलाई पर आकर कलाई को आपस में लाइनें मिलनी चाहिए। जब ये आपकी पांच लाइनें मिल जाती हैं तो आप मान लीजिए कि नाभि अपनी जगह स्थिर है। अगर ये आप ऊपर नीचे मिलती हैं तो आप समझ लीजिए उसकी नाभि अपनी जगह नहीं है, नाभि हटी हुई है। दूसरा तरीका आता है कि ना पेट बिल्कुल सीधा रोगी को लेटाल दीजिए और हाथ के अंगूठे को बिल्कुल नाभि के सेंटर पर रखिए। यहाँ पर आपको स्पंदन महसूस होगा, वाइब्रेशन फील होगा। अगर बिल्कुल सेंटर में आपको फील होता है तो आप समझ लीजिए रोगी की नाभि स्थिर है, अपनी जगह है। अगर वो ऊपर नीचे राइट लेफ्ट या किधर भी हटा हुआ फील होता है तो आप समझ लीजिए नाभि अपनी जगह स्थिर नहीं है, हटी हुई है।
अपनी जगह है। यहाँ पर आपको स्पंदन महसूस होगा, वाइब्रेशन फील होगा। अगर बिल्कुल सेंटर में आपको फील होता है तो आप समझ लीजिए रोगी की नाभि स्थिर है, अपनी जगह है। अगर वो ऊपर नीचे राइट लेफ्ट या किधर भी हटा हुआ फील होता है तो आप समझ लीजिए नाभि अपनी जगह स्थिर नहीं है, हटी हुई है। और तीसरा तरीका जो जनरली पुरुषों में चेक किया जाता है कि नाभि से आपका जो चेस्ट का, स्तन का निपल है, आप यहाँ से डोरी से या धागे से नाप लीजिए। जब आप इससे नापते हैं दोनों तरफ तो आपको एक से तीन इंच तक का फर्क मिल जाता है। तो आप समझ लीजिए नाभि उस रोगी की स्थिर नहीं है, हटी हुई है। और चौथा और अंतिम तरीका है कि आप रोगी को अपने स्थान पर बिल्कुल सीधा लेटाल दीजिए और उसके पैरों के दोनों अंगूठों को मिलाइए। अगर नाभि हटी हुई है तो ऐसे रोगी के दोनों पैर के अंगूठे ऊपर नीचे मिलेंगे, तो आप समझ लीजिए उस रोगी की नाभि दोनों अंगूठों को मिलाइए। अगर नाभि हटी हुई है तो ऐसे रोगी के दोनों पैर के अंगूठे ऊपर नीचे मिलेंगे, तो आप समझ लीजिए उस रोगी की नाभि हटी हुई है। और ऐसे रोगियों को जिनकी नाभि हटी हुई है उनको नाभि सेट करने की आवश्यकता है। तो किसी भी रोग में सबसे पहले आपको उस रोगी की नाभि सेट करना है, तब आप उस रोग को में उस रोगी को लाभ मिल सकता है, अन्यथा नहीं। तो ये थे आपके चार तरीके जिसके माध्यम से आप रोगी की नाभि जांच सकते हैं कि रोगी की नाभि हटी हुई है या नहीं। अब दूसरा प्रश्न आता है कि किस तरह हमें नाभि को सेट करना है। तो इसके लिए मैं आपको तीन महत्वपूर्ण प्रैक्टिस बताने वाला हूं और सिर्फ और सिर्फ इन्हीं प्रैक्टिस से आप नाभि को सेट कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं, किसी और तरीके की आवश्यकता नहीं है। ये तीन तरीके उन लोगों के लिए भी हैं जिनकी नाभि बार-बार हटती है, और ये तीन तरीके अगर किसी की पहली बार हटी है, अगर इन अभ्यासों को करता है तो तीन से पाँच दिन में नाभि उसकी सेट हो जाती है। और मैं तो ये कहूँगा कि इन तीन प्रैक्टिस को आप प्रतिदिन अपनी दिनचर्या में शामिल रखें, आपकी नाभि अपनी जगह स्थिर रहेगी। तो आइए सीखते हैं कि वो तीन प्रैक्टिस कौन सी हैं जिससे आप अपनी नाभि को अपनी जगह पर स्थिर कर सकते हैं और रख सकते हैं। सबसे पहला अभ्यास हम लोग करेंगे, राइट लेग फोल्ड करते हुए लेफ्ट नी घुटने पर रखेंगे एंकल जॉइंट से, और राइट लेग के घुटने को आपको जमीन की तरफ स्ट्रेच करना है। जमीन की तरफ स्ट्रेच करते हुए देखिए इस तरह स्ट्रेच करिए, हल्का सा रोकिए और छोड़ दीजिए, स्ट्रेच करिए और धीरे से छोड़ दीजिए। इसी तरह दूसरे पैर को रखिए और इसमें आप किसी दूसरे व्यक्ति का भी हेल्प ले सकते हैं और इस घुटने को स्ट्रेच करा सकते हैं। घुटने पर हाथ रखकर दबाव बना सकते हैं। ये आपके नाभि को अपनी जगह पर ले आता है, स्थिर कर देता है। ये आपको टेन टेन टाइम्स राइट और लेफ्ट दोनों पैरों से करना है। इसके बाद आपको दोनों पैरों को मोड़कर इस तरह रखेंगे और पैरों को दोनों मिलाते हुए घुटनों को ज़मीन की तरफ हाथ से स्ट्रेच करेंगे। इसमें भी आप किसी दूसरे व्यक्ति की सहायता ले सकते हैं। घुटनों पर हाथ रखवाकर स्ट्रेच करिए, जितना आराम से कर पा रहे हैं, ज़बरदस्ती नहीं खींचिएगा, बहुत आराम से पैरों को खोल लीजिए और फिर मिलाते हुए स्ट्रेच करिए। जिन रोगियों को कमर दर्द है उनको बहुत आराम से स्ट्रेच करिएगा, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। और धीरे से पैरों को छोड़ दीजिए। तीसरा अभ्यास, दोनों पैरों को धीरे-धीरे उठाइए और 60 डिग्री के एंगल पर लाकर पैरों के पंजों को आगे की तरफ स्ट्रेच करिए। इस स्थिति में देखिए, बिल्कुल सीधा रखते हुए और धीरे-धीरे वापस लाएंगे। आपको पैरों को 60 डिग्री से नीचे लाने में कम से कम 10 सेकंड लगना चाहिए, ये विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। अब देखिए, इसी तरह धीरे-धीरे ऊपर ले जाइए, पंजों को स्ट्रेच रखिए और फिर धीरे-धीरे वापस लाइए। कम से कम 10 सेकंड में ऊपर ले जाइए और 10 सेकंड में ही वापस लाइए। इसको 3 से 5 बार कीजिए।
तो ये देखिए आपने ये तीन प्रैक्टिस, अगर इन तीन प्रैक्टिस, इन अभ्यासों को अगर आप प्रतिदिन करते हैं तो आपकी नाभि अपनी जगह सेट हो जाती है, स्थिर हो जाती है। और जिन लोगों की बार बार हटती है वो लगातार प्रतिदिन अपनी योगा अभ्यास, अपनी दिनचर्या में इन तीन अभ्यासों को शामिल रखें और बार बार नाभि हटने की समस्या से वो निजात पा लेंगे। अब प्रश्न आता है कि डाइट में वो कौन सी दो चीज़ें हैं जिनको हम अगर डाइट में शामिल कर लें तो बार बार नाभि नहीं हटती, अपनी जगह स्थिर रहती है। तो सबसे पहला है दही और गुड़। आपको सुबह खाली पेट एक कटोरा दही में आधा चम्मच गुड़ डालकर खाना है। जिनको शुगर है वो गुड़ ना लें, खाली दही खाएँ और प्रतिदिन खाली पेट दही जब आप खाएँगे अपनी नाभि सेट होने के बाद, तो आप देखेंगे कि आपको बार बार नाभि हटने की समस्या से निजात मिलेगी। और दूसरा जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो है सौंफ और गुड़ पाउडर। खाना खाने के बाद आधा से एक चम्मच सौंफ का पाउडर और आधा चम्मच गुड़ का पाउडर अगर आप उसे मिलाकर खाना खाने के बाद मुंह में डाल लेते हैं और उसे खाते हैं तो आपको बार बार नाभि की समस्याओं से, नलों में सूजन, नाभि का हटना, नाभ का हिलना, बहुत सारी ऐसी पेट की समस्याएं हैं जिससे आपको पूर्णतः।